आ, सीधी सी बात है कि जब मैंने 1982 में अंधविश्वास के खिलाफ ये काम शुरू किया अखिल भारतीय अंधश्रद्धा निर्मूलन समिति के नाम से, तब तो मैं अकेला था, केवल एक पत्रकार था, एक कॉलेज में अध्यापक था, वो छोड़कर इस काम में जुड़ गया। मेरे साथ में बाद में लोग जुड़ते गए और ये सब कारवां बढ़ते गया और इतना बड़ा संगठन उसमें से खड़ा हुआ। और डे वन से मैं बाबाओं का नाम लेकर, ज्योतिषियों का नाम लेकर, जिसके शरीर में देवी आती है ऐसे देवियों का नाम लेकर बोलते आया हूँ। तब तो बहुत बड़ी थ्रेट थी, रोज ही थ्रेट थी, कभी भी मारा जा सकता था। लेकिन इतने सालों में कभी किसी ने मेरे शरीर को हाथ भी लगाने की हिम्मत नहीं की थी। पहली बार मेरे साथ में जो हमला हुआ या मुझ पर हमला हुआ वो बाल गंधर्व रंग मंदिर में 2006 में, जैसा आपने पूछा, तब हुआ। तब भी उन लोगों ने मुझे मार डालने की कोशिश की थी, लेकिन उसके बजाय उन्हीं के लोगों को पीटा गया और वो सबकी सब बात उनके ऊपर उल्टी हो गई। मैंने पहले से ही 2008 से ही कहना शुरू किया था कि ये लोग लोगों को मारेंगे, अलग-अलग ढंग से मारेंगे, बॉम्ब स्फोट कर कर मारेंगे, कभी ये लोगों को बंदूक के जरिए मारेंगे, पिस्तौल के जरिए मारेंगे, या फिर किसी को पॉइजन देकर मारेंगे वगैरह। ये सब बातें मैंने लोगों के सामने रखना शुरू किया। केवल लोगों के सामने नहीं रखे तो जहां वो पहुंचनी चाहिए थी वहां भी पहुंचा दिए। जैसे खुद महाराष्ट्र के तो गृह मंत्रालय में मैंने ही खुद दिए, लेकिन सेंट्रल में शरद पवार जी के जरिए वो पहुंच गई बात। तो ये सब बातें मैं पहले कहते आया था। और फिर डॉक्टर नरेंद्र दाभोलकर जी का मर्डर हुआ। मर्डर जिस दिन हुआ दूस-, दूसरे दिन मैंने खुद गृह मंत्री जी से जो मेरी बात हुई तब मैंने कहा था कि इनके लोग आसानी से नहीं मिलेंगे और ये जो मर्डर हुआ है वो सनातन के लोगों ने ही किया होगा और दूसरा कोई करने की गुंजाइश नहीं, क्योंकि डॉक्टर दाभोलकर जैसे व्यक्ति को मारने की कोई क्यों को-, कोशिश करेगा, किस लिए करेगा, क्या कारण है उसके पीछे का, कोई दूसरा कारण हो भी नहीं सकता है। उस दिन से बात ही गृह मंत्री ने मेरे साथ इसलिए की थी कि उन्होंने पुलिस प्रोटेक्शन देना शुरू कर दिया था। जैसे ही डॉक्टर दाभोलकर का मर्डर हुआ उसी क्षण से उन्होंने पुलिस भेज दी मेरे तरफ, और मैंने कहा था कि मैं पुलिस प्रोटेक्शन मुझे पॉसिबल नहीं है, मेरे जीवन की शैली जिस ढंग की है उसमें उसकी गुंजाइश भी नहीं है। फिर भी उन्होंने कहा, आग्रह से कहा, और वो बहुत अच्छे मेरे मित्र थे, हमारे काम में काफ़ी अच्छी मदद करते थे, तो इसलिए उनकी बात टाल भी नहीं सकता था। उन्होंने इन शब्दों में कहा कि मैंने कहा आपको ब-, पूछने के लिए फ़ोन किया है, मैंने तो केवल आपको बताने के लिए फ़ोन किया है कि आपका पुलिस प्रोटेक्शन रहेगा, आपको न कहने का कोई अधिकार नहीं है। एक आदमी को हम गंवा चुके हैं, दूसरे को हम गंवाना नहीं चाहते हैं, आपके जीवन को भी उतनी ही थ्रेट है, इसलिए बिल्कुल उसके बारे में हम सुनने को तैयार नहीं। ये बात खत्म, बाकी की बात करो। तो फिर हमने दूसरी बात शुरू कर दी। तब से ये पुलिस प्रोटेक्शन मुझे कंपलसरी है।
और मैं ये जानता हूँ कि ये पुलिस प्रोटेक्शन है, इसीलिए गए साढ़े चार पाँच सालों से मैं जिंदा हूँ। अदरवाइज मैं जिंदा रहना असंभव था, क्योंकि फर्स्ट टारगेट तो उनका मैं था ही पहले से। अब सवाल यह है कि उसके कारण क्या हुआ, तो मैंने अपने जीवन पर किसी भी तरह की मर्यादा इस कारण, इस पुलिस प्रोटेक्शन के कारण या इस थ्रेट के कारण आने नहीं दी। उल्टा ऐसा हुआ कि 2013 तक जब तक डॉक्टर नरेंद्र दाभोलकर का मर्डर हो, होने का था, तब तक मैं अंधविश्वास के काम में जो समय देता था उससे ज़्यादा समय पर्सनैलिटी डेवलपमेंट के वर्कशॉप चलाने के लिए देता था। यानी करीबन साल में सात महीने मैं पर्सनैलिटी डेवलपमेंट के वर्कशॉप और इस, इस जैसे काम के लिए अपना समय खर्च करता था और बचे हुए चार पाँच महीने अंधविश्वास के काम में खर्च करता था। जैसे ही ये मर्डर हुआ तब मैंने डिसीजन लिया कि मेरा जो पर्सनल काम है, क्योंकि ये पर्सनैलिटी डेवलपमेंट के वर्कशॉप चलाना ये मेरा पर्सनल व्यवसाय है, उसको मैं बंद करूंगा और पूरी तरह से अंधविश्वास के काम के लिए समय निकालूंगा। और तब से मैं फुल टाइम गए पाँच सालों से, साढ़े चार पौने पाँच साल हो रहे अभी, फुल टाइम यही काम कर रहा हूँ। मैंने एक भी वर्कशॉप बीच में नहीं लिया या फिर मेरा समय दूसरे किसी काम में मैंने नहीं दिया है। तो उल्टा तो मैं ज़्यादा काम करने लग गया, ज़्यादा व्याख्यान इस विषय पर देने लग गया, संगठन को अच्छे ढंग से फिर से खड़ा किया और ताकतवान बनाया और मिलिटेंट बनाने की कोशिश की संगठन को। मिलिटेंट यानी उस अर्थ से नहीं है, इस अर्थ से कि किसी भी समय किसी भी अवस्था में कैसे भी प्रसंग आए तो भी अपने काम को नहीं छोड़ना और अपने आग्रह के साथ में अपने काम कायम करते रहना। इस ढंग का एक संगठन मैंने पहले से जो मेरा था उसको और अच्छे ढंग से खड़ा किया और उसको और ज़्यादा जिसको बोलते हैं हम प्राण फूकना कहते हैं, ऐसे प्राण फूके और बड़े पैमाने पर ये काम पूरे महाराष्ट्र में फिर से शुरू हुआ। तो काम में तो कोई अंतर नहीं आया, हमारा काम वैसे ही चलता है। मैं जयप्रकाश नारायण के संगठन से आया हूँ, एक गांधीयन फैमिली का हूँ। मेरे पिताजी विनोबा जी के सेक्रेटरी रह चुके हैं। विनोबा जी के आश्रम के साथ में, विनोबा जी के काम के साथ में मैं काफ़ी जुड़ा रहा। बाद में जयप्रकाश नारायण जी के आंदोलन के साथ जुड़ा रहा, तरुण शांति सेना में मैं दाखिल हुआ और पूरा उसी के साथ मैं काफ़ी सालों तक काम करते रहा। इवन उन उस ज़माने में इमरजेंसी में जेल में गया। तो मेरा टोटल काम करने का तरीका, एक तरफ बिल्कुल मत डरो और दूसरी तरफ पूरी तरह से अहिंसा अपने जीवन में अमल में लाओ। हमारा नारा ही था, जयप्रकाश नारायण के संगठन में हम जब काम करते थे तो हमारा नारा था, हमला चाहे जैसा भी होगा हाथ हमारा नहीं उठेगा, हम नहीं डरेंगे, नहीं डरेंगे, नहीं डरेंगे। ये जो हमने प्रण किया था उस प्रण को लेकर मैं जिंदगी भर चलते आया हूं।
मैं कभी डरा नहीं, मेरे पूरे जीवन में मैंने कभी कोई कार्यक्रम रद्द नहीं किया, ना ही मेरे संगठन के कोई व्यक्ति को कभी डरने दिया। जब भी ज़रूरत होती थी हम मिलिटेंटली बहुत अच्छे ढंग से फाइट करते थे, चाहे उस अवस्था में फाइट करते थे। जैसे पायलट बाबा जब नागपुर में आया था तो करीबन वो कुछ 301 बिहारी गुंडे लेकर ही आया था, इसके बावजूद हमने उसको नागपुर से भगाया। तो हम इस ढंग का काम करते आए हैं, लेकिन दूसरी तरफ कभी भी किसी पर हाथ नहीं उठाया है। यानी कई बार ऐसा होता था कि मैंने बाबा को किसी एक्सपोज करने के बाद में पब्लिक उसको मारने के लिए दौड़ती थी। मैंने कभी किसी बाबा को मेरे एक्सपोजर के बाद मार नहीं गिरने दिया, उसको मार नहीं पड़ने दिया। हमेशा मैं रोकते गया उन चीज़ों को, क्योंकि अहिंसा पर मेरा बिल्कुल विश्वास है और अहिंसा से ही लोकतंत्र टिक सकता है और लोकतंत्र के बिना हमारे समानता को कुछ अर्थ नहीं, ऐसा मैं अंदर से मानता हूँ। और वही मूल्य इस समाज में प्रस्थापित करने के लिए तो अंधविश्वास का काम इतने ताकत से इतने दिनों से करते आया हूँ। तो नेचुरली ये भूमिका लेकर हम अपने ज़िंदगी में चलते आए हैं कि हम तो खुद हिंसा नहीं करेंगे, लेकिन किसी की हिंसा भी नहीं सहेंगे। हम तो किसी पर हाथ नहीं उठाएंगे, लेकिन किसी ने हम पर हाथ उठाया तो वो भी सहन नहीं करेंगे। इस ढंग से हम काम करते आए हैं, काम करते आगे भी रहेंगे। अब ये सवाल है सामने कि क्या मेरा मर्डर नहीं हो सकता है? मैंने पहले ही कहा कि पुलिस प्रोटेक्शन है, इस कारण गए चार साढ़े चार सालों में मैं जिंदा हूं, इसकी मुझे पूरी तरह से जानकारी है। और जब मैंने ये संगठन 1982 में शुरू किया था, तभी ये मैंने मन में ठान लिया था कि मेरे ज़िंदगी को कोई शाश्वती मेरे ज़िंदगी की है नहीं, कभी भी मैं मारा जा सकता हूँ, अकेला हूँ, पीछे कुछ नहीं, आगे कुछ नहीं, ऐसी अवस्था में कभी भी कुछ भी घट सकता है। ये तब से मेरी मान्यता थी। मृत्यु का भय जिसे कहते हैं वो पहले ही मैं अपने जीवन से निकाल चुका था, इसीलिए इस काम की शुरुआत की, नहीं तो इस काम की शुरुआत करने की हिम्मत ही मुझ में नहीं आती। तो वो तो सवाल है ही नहीं, दिल में भय का सवाल तो बिल्कुल ही नहीं है। लेकिन मैं जाने के बाद में क्या होगा, ये सवाल है। तो मुझे लगता है ये जो संगठन जिस ढंग से हमने फिर से उसके उसमें प्राण फूके हैं, इस कारण जिस ढंग से संगठन अभी काम कर रहा है, तो मेरी चिंता बहुत कम हो चुकी है। अब रहा सवाल कि मेरे इतने सालों का जो अनुभव है और ये जो ज्ञान मेरे दिमाग में है, बहुत महत्व की बात है। बहुत कम लोगों को इतने अनुभव अपने जीवन में विविध तरह के अनुभव लेने का अवसर मिलता है, जो मुझे प्राप्त हुआ, और इस कारण इतना ज्ञान, इतने अलग-अलग विषयों का ज्ञान अपने जीवन में मैं प्राप्त कर पाया। अंधविश्वास के क्षेत्र में भी इतना ज्ञान प्राप्त करना पड़ता है, इतने विषयों का अभ्यास करना पड़ता है, और केवल अभ्यास कर कर नहीं होता है, उस ज्ञान के बारे में आप में कॉन्फिडेंस चाहिए। ये प्राप्त करने के लिए बहुत मेहनत, बहुत अनुभव और दूसरी तरफ बहुत ही निर्भयता चाहिए, जो बहुत कम व्यक्ति के जीवन में प्राप्त होती है।
दूसरी तरफ ये अंधविश्वास का काम करते करते ही सम्मोहन और पर्सनैलिटी डेवलपमेंट का एक बहुत बड़ा क्षेत्र मैंने एक्सप्लोर किया। मेरे जीवन से ही उसकी शुरुआत हुई। मैंने आपको, अपने आप को बदला और अपने आप को बदलते बदलते लोगों को बदलने के जो टेक्निक्स है उनके साथ शेयर करते गया, उनको सिखाते गया, उनको प्रवृत्त करते गया और उनमें से लाखों लोग बदल गए आगे के जीवन में। तो ये दोनों विषय बहुत महत्व के हैं, मानवीय जीवन में बहुत मायने रखते हैं। उसके डेप्थ में जिस ढंग से मैं जा पाया हूं, बहुत कम लोगों को इतने डेप्थ में जाने का अवसर मिलता है। इतने अलग-अलग ढंग के अनुभव प्राप्त करने का अवसर भी बहुत कम लोगों को मिलता है। मैंने अपने जीवन में कोई जिम्मेदारी नहीं लेने का तय किया, इसलिए मैं कभी भी कोई भी डिसीजन ले पाया हूं और इस ढंग से अपनी ज़िंदगी जी पाया हूं। तो ये सब जो अनुभव और ज्ञान है, इसका उपयोग आगे के लोगों को होना चाहिए, मेरे कार्यकर्ताओं को भी होना चाहिए और जो मेरे कार्यकर्ता नहीं आम आदमी है उनको भी होना चाहिए, ऐसा मुझे अंदर से लगता है। अब उसके दो जरिए थे। पहला जरिए था किताबें लिखो। अब मैंने बहुत किताबें नहीं लिखी, पत्रकार कर कर काफ़ी सालों तक, पंद्रह साल तक मैं लिखते आया हूँ, लेकिन अंधविश्वास के बारे में सभी विषय कवर करने वाली छह किताबें मैंने लिखी। तो अंधविश्वास में ऐसा कोई दायरा नहीं बचा, एक, एक पैरासाइकोलॉजी का क्षेत्र छोड़ दिया तो बाकी सभी क्षेत्रों के बारे में विस्तार से लिखा गया है, ताकि लोगों को इस क्षेत्र की जितनी आवश्यकता है उतना किताब, उतनी सब बातें किताबों में ऑलरेडी है। दूसरा, मैंने पर्सनालिटी डेवलपमेंट के क्षेत्र के बारे में कुछ किताबें निकाली है जो मेरे भाषण है उस उस क्षेत्र के, तो उस क्षेत्र में भी कुछ थोड़ा बहुत उसमें राइटिंग के क्षेत्र में आ चुका है, लेकिन इसके बावजूद बहुत कुछ दिमाग में है। ये जो दिमाग में है, इसीलिए ये जो चैनल है जिसको हम यूट्यूब का चैनल कह रहे हैं, इसीलिए तो शुरू किया है, ताकि ये विविध विषय के विषय के बारे में जो भी ज्ञान है, ये विविध विषय के बारे में जो भी ज्ञान है वो लोगों तक इफेक्टिवली पहुंचा जा सके, इसीलिए ये यूट्यूब चैनल हमने शुरू किया है। अब ये सभी बातें मैं रिकॉर्ड कर कर रख रहा हूं। कल जाकर अगर मेरा मर्डर भी होता है, और मेरा मर्डर होता है तो सनातन संस्था और हिंदू जनजागरण समिति के अलावा कोई नहीं करेगा, किसी को कोई इंटरेस्ट नहीं है Shyam Manav की ज़िंदगी में और उसकी ज़िंदगी ख़त्म करने के लिए। ये फैनेटिक लोग हैं, इनके दिमाग में पूरी तरह से बैठा है कि ये लोग धर्म विरोधी। हालांकि मैं अपने आप को सही मायने में धार्मिक व्यक्ति मानता हूँ, क्योंकि सभी धर्मों ने अपने धर्म का उद्देश्य सत्य की प्राप्ति कहा है, सत्य का शोध लेना कहा है, और मैं सत्य की प्राप्ति करने वाला, सत्य का शोध लेने वाला व्यक्ति हूँ। इसलिए सही मायने में देखा जाए तो मैं अपने आप को बहुत धार्मिक व्यक्ति समझता हूँ, क्योंकि धर्मों का, सभी धर्मों का यही उद्देश्य रहा है।
इसके बावजूद ये लोग समझते हैं कि ये धर्म के खिलाफ आदमी है, इसको ख़त्म करना चाहिए। उनकी जो समझ है वो उनके अनुसार जो करना चाहे वो करे, लेकिन ये सनातन संस्था और हिंदू जन जागरण समिति के अलावा दूसरा कोई करने की गुंजाइश नहीं है, बिल्कुल पॉसिबिलिटी नहीं है। ये मैंने पहले भी ये चारों मर्डर्स के पहले कहा था, अब भी कह रहा हूँ। पांचवा मर्डर शायद कि वह दसवां मर्डर मेरा भी हो, इसमें कोई बहुत बड़ी बात होगी ऐसी बात नहीं है। लेकिन उससे क्या नुकसान होने वाला है? तब तक मेरा ये सब ज्ञान इन वीडियोज़ में आ चुका होगा, मेरा संगठन बहुत अच्छे ढंग से काम करेगा और उसके बाद में शायद मेरा अगर मर्डर हो गया तो उसके बाद में इस काम को बहुत महत्व पूरे देश में प्राप्त होगा, पूरा देश का इसके तरफ ध्यान जाएगा और इस कारण मेरे जो वीडियोज़ है, मेरी जो किताबें हैं, वो पूरे देश में बड़े पैमाने पर पढ़ी जाएगी, सुनी जाएगी और उसमें से काफ़ी लोग सीखेंगे, अपने आप को बदलेंगे। कहने का मतलब ऐसा है, मैं जिंदा हूँ तो भी वो काम कर ही रहा हूँ प्रबोधन का, और मरने के बाद में ये प्रबोधन का काम और बढ़ने वाला है। मेरी अपेक्षा है उससे कई गुना ज़्यादा बढ़ने वाला है, इसलिए किस, किसी का नुकसान है ही नहीं इसमें। अब रहा सवाल मेरा रहना न रहने का, वैसे भी मैं ऐसे मानने वाला हूँ कि जब मैं 1980 टू 1982 यहाँ पूना में किर्लोस्कर प्रेस में काम करता था, तब हमारी एक मोमेंट थी, उसमें मैं शरीक हुआ था। उस मोमेंट का नाम था इच्छा मरण। मैं तो ऐसा मानता हूँ कि अपने जीवन में अगर करने लायक कुछ ज़िंदगी में बचता नहीं है तो वो जीने को कोई मतलब नहीं है। जब तक अपने हाथ, हाथ पैर चलते हैं, अच्छे ढंग से अपन कुछ समाज के लिए कर सकते हैं या फिर अच्छे ढंग से जी सकते हैं, किसी पर अवलंबित न रहकर स्वतंत्रता से जी सकते हैं, तभी इंसान ने खुशी-खुशी जीना चाहिए। ऐसा मानने वाला वह व्यक्ति हूँ। कभी ना कभी इंसान को मरना ही है। अब बेड पर बैठकर मरने से तो ज़्यादा अच्छा है ना, इस ढंग से काम करते करते मारा जाए, तो इसमें से काम और बढ़ेगा, तो इसका मुझे कोई दुख नहीं होगा। उल्टा मेरे संगठन को, मेरे विचार को और मेरे जीवन का जो उद्देश्य था उसको ही इसका फायदा मिलेगा।
अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो उसे ज़रूर लाइक करें। लोगों में ये अवेयरनेस फैलाने में हमारी मदद करें। वीडियो को ज़रूर शेयर भी करें। तो हमारे YouTube चैनल Shyam Manav को विजिट करें। ऐसे सारे वीडियोस का आनंद लेने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। उसके लिए सब्सक्राइब बटन दबाएं। नए वीडियोस का नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन दबाएं।